गाइस बहुत से लोग ने फ्लिपकार्ट की वीबीडी सेल में ये सैमसंग का गैलेक्सी S22 लिया और बहुत से लोगों को ये डाउट था कि इस फोन की बैटरी लाइफ कैसी है, ओवर हीटिंग तो नहीं है, या फिर 2023 में ये फोन कैसा है। हेलो गाइस, मैं हूं कैफ nois tech से। हमने गैलेक्सी S22 को सेकंड हैंड लिया है हमारे लोकल मार्केट से thirty three thirty four thousand rupees के आसपास। इसकी ऑलमोस्ट एक महीना वारंटी बची है, इलेवन मंथ्स ये यूज्ड है। अब इस फोन को मुझे यूज करने को सात से आठ दिन हो गए। बहुत सी चीजें डिटेल में बताऊंगा परफॉर्मेंस एंड बैटरी रिलेटेड, तो पूरी वीडियो एंड तक देखना कि आपको एक साल बाद भी कैसा एक्सपीरियंस इस फोन से मिलेगा। सारी चीजें साइड रख के इस फोन के परफॉर्मेंस एंड बैटरी लाइफ की बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपको मिल जाता है एक Snapdragon 8 Gen 1 and yes, इस चिप में overheating एंड battery issues तो थे ही। ओवर हीटिंग की बात करूं तो नॉर्मल यूज में भी अगर आप आउटडोर यूज कर रहे हो, थोड़ी बहुत धूप है, वहां पे हल्का फुल्का ये फोन आपको वार्म फील तो होगा। अभी जैसे मैं एसी में बैठा हूँ, फोन को कुछ खास यूज नहीं किया है, तब ये फोन ऐसा लग रहा है मुझे एकदम नॉर्मल टेम्परेचर पे, ना ही ठंडा है ना ही गर्म है। यूजुअली जब मैं दूसरे फोन यूज करता हूँ इतनी देर में थोड़ा सा ठंडा फील करना शुरू कर देते हैं। थोड़ा सा आप ज्यादा यूज करना स्टार्ट करोगे, गेम्स नहीं खेलोगे, नॉर्मल इंस्टाग्राम स्क्रोलिंग है, आपका नॉर्मल फोन कॉल्स है, कॉल अटेंड किया, व्हाट्सएप किया, इसमें आपको हल्की फुल्की वार्मनेस देखने मिलेगी। बहुत ज्यादा मेजर है नहीं, नहीं है। गेमिंग अगर आपको करना है तो आप हाई से हाई सेटिंग पर भी कर सकते हो, क्योंकि एक बहुत पावरफुल चिप यहाँ पे दिया गया है। डेफिनेटली आपका गेमिंग एक्सपीरियंस अच्छा रहेगा। पर मैंने ये भी नोटिस किया बहुत जल्दी यहाँ पे फ्रेम ड्रॉप्स भी देखने मिलते हैं आपको। जैसे अगर आपने गेम स्टार्ट किया 55 60 एफपीएस पे, with in ten to fifteen minutes अगर आप हाई सेटिंग्स पे गेमिंग कर रहे हो, आपको फ्रेम ड्रॉप्स देखने शुरू मिल जाएंगे। आपको ऐसा दिखेगा फोन थोड़ा सा हीट मैनेजमेंट के लिए या बैटरी मैनेजमेंट के लिए फोन को थ्रॉटल कर रहा है, 45 50 एफपीएस के आसपास का आपका गेम आ जाएगा। पर इससे गेमिंग एक्सपीरियंस इतना कोई खराब नहीं होता है। मैंने ये भी देखा इसके फ्रेम रेट जब ड्रॉप होते हैं तो वहां पे जिटर्स नहीं आते, बहुत ज्यादा लैगीनेस फील नहीं होता है। तो सैमसंग ने डेफिनेटली एक डिसेंट काम किया है। यहाँ पे अगर आप S22 लेते हो तो आपको डेफिनेटली ये हीटिंग के साथ थोड़ा बहुत तो मैनेज करना ही पड़ेगा। S22 plus में भी आपको ऑफकोर्स हीटिंग देखने मिलेगी। अब ओवर हीटिंग से जो बड़ा प्रॉब्लम है वो मुझे यहाँ पे लगता है बैटरी लाइफ। यहाँ पे एक छोटी बैटरी लाइफ है ऑफकोर्स तीन हजार सात सौ एम एच की, 2023 के हिसाब से डेफिनेटली ये एक काफी छोटी बैटरी लाइफ है। पर आपने ये सैमसंग का फ्लैगशिप लिया है चालीस हजार रुपए के प्राइस में। अब प्राइस पचास हजार हो गया, जो ऑफकोर्स एक बहुत हाई प्राइस है एंड आपको इस प्राइस में नहीं लेना है। मे बी फ्यूचर में ये फिर से चालीस हजार के प्राइसिंग के आसपास आ जाए। बैटरी लाइफ एक कंसर्न डेफिनेटली है यहाँ पे। देखो शुरुआत के तीन दिन जब फोन मेरे यूजेज पैटर्न समझ रहा था, वहां पे तो मुझे तीन तीन घंटे के स्क्रीन ऑन टाइम मिल रहे थे, काफी ज्यादा बुरे रिजल्ट। एंड प्रॉब्लम ये था मेरे फुल चार्ज को सिर्फ बारह घंटे या पंद्रह घंटे ही हो रहे थे, जिसका मतलब फोन स्टैंड बाय पे नौ घंटे या बारह घंटे चल रहा था, तीन घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम दे रहा था, जो मेरे हिसाब से एक काफी कम है। एंड ये एकदम नॉर्मल यूजेज है। पहले दिन मैंने थोड़े से गेम्स खेले चेक करने के लिए फोन की हीटिंग को, दूसरे तीसरे दिन मैंने जानबूझकर गेम नहीं खेले क्योंकि मैं बैटरी को टेस्ट कर रहा था। एक भी गेम एक भी मिनट के लिए नहीं खेला मैंने दूसरे या तीसरे दिन, फिर भी मुझे यहाँ पे कंसिस्टेंटली पुअर बैटरी रिजल्ट्स मिले। तो आपको शुरुआत में ये चीज याद रखना है, आपको बैटरी परफॉर्मेंस बुरा मिलेगा। अब आप मुझे पूछेंगे लर्निंग यूजेज पैटर्न खत्म हो गया, उसके बाद बैटरी लाइफ कैसी है। जब ये फोन दो दिन तीन दिन बाद एक प्रॉपर आपको कंसिस्टेंट बैटरी देना स्टार्ट करता है, उस टाइम पे ये बैकग्राउंड ऐप्स को कर देता है सारे बंद। बेसिकली ये वो ऐप्स रहते हैं जिनको आप ज्यादा यूज नहीं करते हो, तो ये बैकग्राउंड एक्टिविटी बंद कर दी, जिसके कारण थोड़ा सा बैटरी लाइफ इंप्रूव होती है। कितनी बैटरी लाइफ इंप्रूव हुई? पहले मुझे जहाँ पे तीन घंटा स्क्रीन ऑन टाइम मिल रहा था एंड पांच परसेंट एंड दस परसेंट बैटरी बच रही थी, अब twenty to twenty five percent battery बच रही है। मतलब मैं इससे thirty to forty five minutes का स्क्रीन ऑन टाइम और निकाल सकता हूँ इस यूजेज पे, जो मेरे हिसाब से एक डिसेंट बैटरी लाइफ है, बट एक मेजर इंप्रूवमेंट नहीं है। फिर भी ये फोन आपको चार घंटे के अंदर ही स्क्रीन ऑन टाइम देने वाला है। पच्चीस वाट का चार्जर में सिक्सटी टू सेवेंटी मिनट्स में फुल चार्ज हो जाता है, छोटी बैटरी है इसलिए, बट डेफिनेटली बैटरी लाइफ एक बड़ा कंसर्न है कंपेयर टू ओवर हीटिंग। बाकी सैमसंग ने चीजें प्रीमियम दी है, पंद्रह वाट की वायरलेस चार्जिंग सपोर्ट करता है, बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा अवॉइड करो क्योंकि उससे फोन हीट होगा, जिससे बैटरी लाइफ आगे जाके इन फ्यूचर और कम चलेगी। एंड साथ ही साथ रिवर्स वायरलेस चार्जिंग है, अगर आपके पास वायरलेस चार्जिंग सपोर्टेड बड्स है या वॉच है वो इससे चार्ज हो जाते हैं। अब बिल्ड क्वालिटी इस फोन की काफी अच्छी है, जैसे मैंने बताया ग्यारह महीने यूज किया हुआ फोन लिया एंड बहुत ही स्लाइट मार्क्स है इसकी फ्रेम पे क्योंकि ये आर्मर्ड एल्यूमिनियम है। ऊपर नीचे भी आपको गोरिल्ला ग्लास विक्टस मिलता है, तो definitely build quality wise, in hand feel wise बहुत ही ज्यादा अच्छा फोन है। ये वन ऑफ दोज फोन है जिसको मैं राइट हैंड से क्या लेफ्ट हैंड से भी प्रॉपरली यूज कर पाता हूँ। यहाँ पे मेरे थंब से प्रॉपर स्क्रोलिंग हो जाती है, मेरे ये इंडेक्स फिंगर से मैं सारे ही बटन को एक ही साथ में रीच कर पाता हूँ एंड कोई भी कंफ्यूजन नहीं होता है। ये चीज मुझे बहुत अच्छी लगी। बेसिकली जो S22 है, जिनको छोटा फोन चाहिए, हैंडी फोन चाहिए, उनके लिए एक काफी ज्यादा अमेजिंग चॉइस तो होगा अगर आपको इन हैंड फील थोड़ा सा प्रीमियमनेस मैटर करता है। उसी के साथ इसका डिस्प्ले भी ऑफकोर्स अभी भी बहुत ज्यादा अच्छा डिस्प्ले, बजट डिस्प्ले जो आपको मिलते हैं तीस चालीस हजार में ऑलमोस्ट उनसे बेटर डिस्प्ले ही आपको मिलता है। यूएचडी नहीं है एंड अच्छा ही नहीं दिया, नहीं तो बैटरी लाइफ और बुरी मिलती थी। वन ट्वेंटी हर्ट्ज बहुत ही ज्यादा स्मूथ चलता है। हाँ, ये अडेप्टिव पे काम करता है, मैंने पूरा टाइम इसको अडेप्टिव ही रखा है। जब ये एफपीएस के बीच में खेलता है, जब कम करता है ज्यादा करता है, उस समय भी मुझे यहाँ पे जिटर्स देखने नहीं मिले। मैं इस S22 के परफॉर्मेंस से सच बताऊं तो इंप्रेस्ड हूँ, मुझे काफी अच्छा परफॉर्मेंस मिला। हीटिंग बैटरी लाइफ को साइड रख दिया तो आपको बहुत अच्छा परफॉर्मेंस मिलेगा। पावरफुल है फोन एंड मजा आता है इस फोन को यूज करने में। सामने से बेजल देखो तो एकदम सिमेट्रिकल है, ऐसे लगता है हाँ भाई एक फ्यूचरिस्टिक फोन आप यूज कर रहे हो। ये फोन I P sixty eight rated है, पानी का कोई प्रॉब्लम नहीं है। डुअल स्टेरियो स्पीकर्स है जो बहुत ज्यादा अच्छी क्वालिटी के आप कंटेंट एंजॉय करने वाले हो। उसी बाद यहाँ पे फाइव जी एकदम प्रॉपरली काम कर लेता है। मैंने एयरटेल के साथ ट्राई किया, मुझे जीरो इश्यूज थे। इस फोन का छोटा होने का सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि इसका जो अल्ट्रासोनिक स्कैनर है बहुत ज्यादा अच्छी प्लेसमेंट पे है, आराम से मेरा हाथ पहुंच जाता है, वन टैप पे ये डिस्प्ले चालू हो जाता है, बहुत ज्यादा फास्ट है। मतलब इस प्राइस में आपको जो बजट फोन मिलता है या फिर वो मिड रेंज वाले फोन मिलते हैं थर्टी फाइव फोर्टी के वाले, उनमें आपको ऑप्टिकल स्कैनर्स मिलते हैं, अल्ट्रासोनिक नहीं मिलते। तो डेफिनेटली यहाँ पे एक इंप्रूवमेंट है in terms of security, reliability and speed. उसके बाद सैमसंग यहाँ पे सॉफ्टवेयर के मामले में काफी अच्छा काम कर रहा है। ऑफकोर्स ये एंड्रॉइड ट्वेल्व के साथ आया था, इसको एंड्रॉइड थर्टीन मिल गया, पर अपडेट्स इस फोन को रेगुलरली आ रहे हैं क्योंकि ये अभी सितंबर के सिक्योरिटी पैच रन कर रहा है। ऑल्टरनेट मंथ्स भी आ रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। चार साल के अपडेट्स प्रॉमिस किए थे जिसमें से थर्टीन तो आ गया, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन आराम से आएगा, मतलब ऑलमोस्ट दो हजार पच्चीस छब्बीस तक आप सेट हो। ब्लोटवेयर यहाँ पे बहुत ही कम है एंड ओवरऑल मुझे ऐसा लगा सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस मुझे इस फोन का काफी ज्यादा मजा आया यूज करने में। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे कैमरास की। देखो सैमसंग ने एस ट्वेंटी वन से S22 पे जब आया ना तो ये लोगों ने कैमरास को एक अच्छा खासा इंप्रूवमेंट दिया। ट्रिपल कैमरा सेटअप है पचास प्लस बारह प्लस दस का, बहुत अच्छी क्वालिटीज मिलेगी आपको फोटोज में, डेफिनेटली आपको फोटोज देखने में मजा आएगा। ये थोड़ी सी सैचुरेशन मिलती है क्योंकि ये सैमसंग का फोन है, बट ओवरऑल यहाँ पे फोटोज की क्वालिटी से मैं इंप्रेस्ड हूँ and one of the best camera ये है अगर आपने चालीस हजार।
के प्राइस ब्रैकेट में इस फोन को खरीद लिया है। डेफिनेटली बहुत अच्छी फोटोज डिटेल्स मिलेगी, 50 मेगापिक्सल में ले रहे हो तो वहाँ पे अच्छा जूम कर पाओगे आप फोटोज के अंदर। ओवरऑल मुझे यहाँ पे फोटोज की क्वालिटी काफी ज्यादा अच्छी लगी। साथ ही साथ पोर्ट्रेट मोड अच्छा है, काफी अच्छा काम करता है, बहुत अच्छा बैकग्राउंड ब्लर देता है। इसका जो नेचुरल ब्लर है उसको आप एडिट कर सकते हैं, बट जो नॉर्मली भी आप लेते हो ऐसे डिफॉल्ट वाला वो भी काफी अच्छा देता है। यहाँ पे नाइट मोड में कभी कभी प्रॉब्लम होती है, हल्का फुल्का ओवर एक्सपोज कर देता है, कभी कभी हल्की फुल्की नॉइज मिल जाती है, बट फिर भी आपको इस प्राइस में जो दूसरे फोन मिलते हैं ना डेफिनेटली उनसे बेटर ये फोटोज आपको लेके देगा, हंड्रेड परसेंट मैं ये श्योर हूँ इस बात को लेके। उसी के साथ जो फ्रंट कैमरा है वो थोड़ा सा कम पड़ जाता है कभी कभी डिटेल्स के मामले में, क्योंकि दस मेगापिक्सल है, बट ओवरऑल ये भी बहुत अच्छी फोटोज आपको लेकर देगा, अच्छा पोर्ट्रेट मोड देगा, डायनामिक रेंज को काफी हद तक ही अच्छे से हैंडल कर लेगा।
गाइज ये वीडियो है 4K 60 FPS। ये फ़ोन 8K 30 FPS भी रिकॉर्ड कर सकता है एंड 1080p 60 FPS तो ऑफकोर्स कर ही सकता है। यहाँ पे डायनामिक रेंज को काफ़ी अच्छे से हैंडल कर रहा है ये। Shots over expose under expose ऐसे नहीं हो रहे, काफ़ी अच्छा बैलेंस यहाँ पे मिल रहा है। एंड कलर्स भी आप देख सकते हो थोड़े से पॉपी है बट अच्छे लगेंगे एंड जिटरी नहीं है। तो ओवरऑल मुझे काफ़ी अच्छी वीडियो क्वालिटी दिख रही है 4K 60 FPS में एंड स्टेबलाइजेशन भी आपको समझ में आ जाएगी।
बट ऑफकोर्स जैसे मैंने बताया थोड़ी पुअर बैटरी लाइफ है, तो अगर आपने कैमरा थोड़ा सा ज़्यादा यूज़ कर लिया देयर इज अ चांस कि आपको तीन घंटे से कम का स्क्रीन ऑन टाइम मिलेगा। इसीलिए मुझे ये फोन की बैटरी लाइफ बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब कर रही है। तो वही अगर मैं बात करूँ ये S twenty two under forty thousand rupees कैसा फोन है, ये उनके लिए नहीं है जो एक्चुअली हैवी यूजर्स है या जिनका यूज इतना ज़्यादा है कि आपको चार या पाँच घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम मिनिमम लगता है। ये आपको चार घंटे से ऊपर स्क्रीन ऑन टाइम नहीं दे सकता है। हैवी यूजर्स में दो कैटेगरी आती है, एक जो बहुत ज्यादा फोन यूज करते हैं मे बी ऑफिशियल वर्क के लिए, मे बी वो गेमिंग नहीं करते, एंड दूसरे जो गेमिंग करते हैं, गेमिंग एक्सपीरियंस बहुत अच्छा मिलेगा बट गेमिंग के समय बैटरी लाइफ आपको अच्छी नहीं मिलेगी। एंड अगर आप बहुत ज्यादा इस फोन को यूज करते हो, बेसिकली आपका दिन भर में स्क्रीन ऑन टाइम ज्यादा है, पांच घंटे छह घंटे का, ये फोन वहां पे सर्वाइव नहीं कर पाएगा। आपको या तो चार्जर लेके घूमना पड़ेगा या एक पावर बैंक। तो ये उन लोगों के लिए नहीं है। लाइट टू मिड यूजर हो अगर आप, जैसे आप बारह घंटे पंद्रह घंटे फोन यूज करते हो जिसमें तीन घंटे का चार घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम आपको चाहिए, देन ये फोन आपके लिए है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं जाने वाली है। एंड आपको इसको अभी भी बाय करना है तो लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। गाइस आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.